आपके पास पैसा आता है लेकिन रुकता नहीं। यह सेंटेंस सबसे पहला पता है जो हाथ दिखाने वाले के ऊपर फेंका जाता है। ठग बड़े ध्यान से हाथ देखते हैं और कहते हैं कि आपके पास पैसा आता है लेकिन रुकता नहीं, खर्च हो जाता है। यहाँ पर आपको गौर करने वाली बात यह है कि नमस्कार दोस्तों, ज्योति का अर्थ होता है प्रकाश और ज्योतिष का अर्थ होता है ज्योति पिंडों का अध्ययन। ज्योतिष शास्त्र का अर्थ प्रकाश वाले पिंडों की गतिविधियों को बताने वाला शास्त्र है। वर्तमान में ज्योतिष विद्या विवादों के घेरे में है और इसका कारण वे ज्योतिष शास्त्री, वे भविष्य वक्ता हैं जो लोगों का मन गढ़ंत भविष्य बता रहे हैं या लोगों को ग्रह नक्षत्र से डरा रहे हैं। यही वजह है कि आज भारत में हजारों लोग धर्म और आस्था के नाम पर ठगे जाते हैं।
नमस्कार, भविष्यवाणी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविष्य, आपकी राशि का भविष्य बताने के लिए।
ज्योतिष एक महान विद्या है जिसे काफी ज्ञान के बाद हजारों में से कोई एक ही सीख पाता है। लेकिन अगर आप किसी ढोंगी से पूछें कि उसे ज्योतिष में क्या आता है तो उसे हाथ देखना जरूर आता होगा और इसके बाद उसकी गोलमोल बातों का सिलसिला आपको ऐसे उलझाएगा कि आप उससे खुद उपाय पूछने लगेंगे और आपकी जेब ढीली हो जाएगी। तो सवाल ये आता है कि क्या सचमुच astrology काम करता है या लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है। वीडियो में वो ट्रिक भी बताऊंगा जिसका इस्तेमाल कर ढोंगी आपको लूटते हैं। बहुत से लोगों के मन में आजकल ज्योतिष विद्या को लेकर संदेह और अविश्वास की भावना है, जिसका कारण वर्तमान में प्रचलित ज्योतिष और इसको लेकर किया जा रहा व्यापार से है। टीवी चैनलों में ज्योतिष शास्त्री ज्योतिष के संबंध में न मालूम क्या-क्या बातें करके समाज में भ्रम और भय उत्पन्न करते हैं। यही कारण है कि कई लोगों के मन में अब ज्योतिष को लेकर संदेह उत्पन्न होने लगा है, जो कि जायज भी है। वीडियो को पूरी देखना क्योंकि आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे पॉइंट्स जो किसी का भविष्य नहीं बता सकते, केवल उल्लू बना सकते हैं, और कुछ ऐसे पॉइंट्स भी जिसके वजह से astrology सही भी साबित होती है। 18वीं शताब्दी तक यानी कि गैलीलियो से लेकर कोपरनिकस तक जो खगोल विशेषज्ञ या गणितज्ञ होते थे वही ज्योतिष भी हुआ करते थे। आज से 2300 साल पहले से भी पहले एरिस्टर्कस ऑफ सेमोन्स ने बताया कि सूरज केंद्र में है और पृथ्वी उसके चारों ओर चक्कर लगाती है। इसके बाद 5वीं सदी में भारत में आर्यभट्ट ने भी कहा कि पृथ्वी गोल है और सूरज के चारों ओर चक्कर लगाती है। बाद में 16वीं सदी के आखिर और 17वीं सदी के शुरू में इटली के खगोलविद गैलीलियो ने भी ग्रहों और नक्षत्रों का अध्ययन करते हुए यही बातें दोहराई। ज्योतिष शास्त्र को सबसे बड़ा और पहला झटका गैलीलियो के वक्त तब लगा जब गैलीलियो ने रोमन सम्राट फर्डिनांड द्वितीय की कुंडली देखकर दावा किया था कि वह लंबी उम्र तक जिएगा। लेकिन उसके दावे के कुछ ही दिनों बाद फर्डिनांड की डेथ हो गई। अठारहवीं सदी तक सभी खगोलविद और गणितज्ञ इस नतीजे पर पहुंचे कि ग्रहों का प्रभाव तो होता है, लेकिन इसके आधार पर भविष्यवाणी करना सही नहीं है। बीसवीं सदी तक बात यहां तक आ गई कि खगोल विज्ञान सब्जेक्ट से ज्योतिष विज्ञान को अलग कर दिया गया, ये जानते हुए कि astrology एस्ट्रोनॉमर्स और मैथमेटिशियन के अभिन्न अंग है, क्योंकि जितनी भविष्यवाणियां की जाती हैं या की गई हैं वो कैलकुलेशन के आधार पर ही की जाती हैं या की गई हैं, यानी मैथमेटिशियन। और कैलकुलेशन में कौन सी चीजें आती हैं? ग्रह, दिन, रात, समय, यानी कि एस्ट्रोनॉमर्स, जिसे astrology से हटा दिया गया। 1975 में द ह्यूमनिस्ट नाम के एक अमेरिकन जर्नल में दुनिया के 186 वैज्ञानिकों ने यह घोषित कर दिया कि ज्योतिष आधारित भविष्यवाणियों का कोई आधार नहीं है, ग्रहों का मानव जीवन पर कोई प्रभाव नहीं होता, प्रभाव सिर्फ तीन चीजों का होता है और वे हैं गुरुत्वाकर्षण, चुंबकत्व और किरण। इसके साथ ही यह भी घोषणा की गई कि ज्योतिष विज्ञान झूठ और फरेब के अलावा कुछ भी नहीं है, इससे आम इंसानों को बचना चाहिए। इन 186 वैज्ञानिकों में से 19 नोबेल प्राइज विनर थे। इन वैज्ञानिकों में एक भारतीय वैज्ञानिक सी चंद्रशेखर भी थे। फ्रांस के प्रोफेट नास्त्रेदमस ने 16वीं शताब्दी में अपनी कविताओं के थ्रू कई भविष्यवाणियां की हैं। नास्त्रेदमस की भविष्यवाणियों में विश्वास करने वाले लोग मानते हैं कि उन्होंने ब्रिटेन के महारानी की मौत, लंदन की आग समेत कई चीजों के बारे में पहले ही भविष्यवाणियां कर दी थी। जब क्वीन एलिजाबेथ की डेथ हुई थी तो नास्त्रेदमस की भविष्यवाणी की एक किताब की हफ्ते भर में 8000 प्रतियां बिक गई थी। लेकिन उसी नास्त्रेदमस की एक भविष्यवाणी के मुताबिक 4 जुलाई 1999 को दुनिया खत्म होने वाली थी। लेकिन हम सभी जानते हैं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। दुनिया भर में चल रही समस्याओं को देखकर अगर आपको ऐसा लगता है कि साल 2022 बहुत बुरा गया तो नास्त्रेदमस की भविष्यवाणियों के मुताबिक आप गलत हैं, क्योंकि 2023 बेहतर होने की उम्मीद बिल्कुल नहीं है। नास्त्रेदमस की एक भविष्यवाणी को यूरोप के सर्वनाश के तौर पर देखा जा रहा है। नास्त्रेदमस ने एक भविष्यवाणी में कहा था कि 7 महीने महान युद्ध, बुरे कामों से मरे लोग, जिसे यूक्रेन और रसिया के युद्ध से जोड़ा जा रहा है। नास्त्रेदमस ने पंद्रह से 1555 के बीच 942 काव्यात्मक भविष्यवाणी की। कहा जाता है कि उन्होंने चार्ल्स वन के मौत की सजा, लंदन की भीषण आग, फ्रांस की क्रांति, हिटलर के उदय, जॉन एफ केनेडी की हत्या, बेनजीर भुट्टो की हत्या, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला और 2015 के पेरिस सामूहिक कत्ल की भविष्यवाणियां की थी। कहने का मतलब यह है कि इतने बड़े एस्ट्रोलॉजर जिनकी कुछ भविष्यवाणियां सही साबित हुई तो कुछ गलत।
जितने भी एस्ट्रोलॉजर ने भविष्यवाणियां की हैं और वो सही साबित हुआ, इसका मतलब उनका कैलकुलेशन बिल्कुल सही था। और जब जब उनकी भविष्यवाणियां गलत हुई, इसका मतलब उनका कैलकुलेशन किसी हद तक गलत था। एक ही डिजीज को लेकर अलग-अलग डॉक्टर्स की अलग-अलग आइडियोलॉजी होती है, कभी-कभी तो पूरी तरह से गलत भी हो जाती है। तो इसका मतलब ये कह दिया जाए कि वो डॉक्टर नहीं है। एक बहुत ही अच्छे इंजीनियर के द्वारा बनाया गया ब्रिज कभी-कभी हजारों साल चल जाते हैं, तो कभी-कभी दो महीने में गिर जाते हैं। तो क्या वो इंजीनियर नहीं है? इसका मतलब ये हुआ कि जब उनका कैलकुलेशन सही रहा तो ब्रिज भी सही रहा, और जब कैलकुलेशन सही नहीं रहा तो ब्रिज भी नहीं रहा। ठीक वैसे ही ज्योतिष में एक बहुत ही उच्च दर्जे की कैलकुलेशन की जरूरत पड़ती है। अगर कैलकुलेशन सही रहा तो भविष्यवाणियां सही साबित होंगी, और अगर नहीं रहा तो गलत। अब इसके वजह से ये कह देना कि ज्योतिष नहीं है, गलत होगा। हाँ, आज लगभग हर धर्म में पाखंडी लोग आ गए हैं जो लोगों को गलत विचारधारा में ले जाकर पैसे कमाने का काम कर रहे हैं, और कुछ ट्रिक ऐसे हैं जिनके वजह से आपको लगता है कि वो सही चीजें बता रहे हैं।
पूजा पाठ कर लो, तुम्हारी परेशानी तुमसे दूर हो जाए। बाबा मिल जाता है ना ठगबाज मेरे जैसा, तो हाथ पकड़ के दस पांच बातें ऐसी बताता है, वो उस आदमी को ज्यादा दुखी कर देता है।
घर में गरीबी दूर करने, पति की अच्छी नौकरी, बच्चों के एजुकेशन, हेल्थ के लिए आए दिन महिलाएं पाखंडियों के पास जाती रहती हैं, लेकिन कई बार ये पाखंडी उन्हें इस्तेमाल करने लगते हैं। इसे पाखंडियों से बचना है तो इन बातों का जरूर ध्यान दीजिएगा जो मैं आगे बताने वाला हूं। अगर कोई ज्योतिष, साधु, मौलाना, बाबा आदि कोई भी ये कहे कि आपके कष्ट दूर करने के लिए वो पूजा करेगा, आपकी तरफ से वो व्रत रखेगा, तो समझ लीजिए कि वो आपको बेवकूफ बना रहा है, क्योंकि किसी भी पूजा का असर तभी होता है जब व्यक्ति खुद करता हो। आपके पास पैसा आता है लेकिन रुकता नहीं, यह सेंटेंस सबसे पहला पत्ता है जो हाथ दिखाने वाले के ऊपर फेंका जाता है। ठग बड़े ध्यान से हाथ देखते हैं और कहते हैं कि आपके पास पैसा आता है लेकिन रुकता नहीं, खर्च हो जाता है। यहां पर आपको गौर करने वाली बात यह है कि जो व्यक्ति ऐसे लोगों में विश्वास रखता है वो केवल आम आदमी ही हो सकता है, और महंगाई के इस दौर में मिडिल क्लास के पास पैसा कभी बच ही नहीं पाता। ऐसे में इन बातों को केवल बेवकूफ बनाने वाली ट्रिक समझे, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। काफी बुरा वक्त था आपका, अब कुछ सुधार है और आगे और भी अच्छा होगा। लोग कभी भी खुद से संतुष्ट नहीं रहते, जब तक लाइफ है तब तक दिक्कतें, समस्याएं और उलझने हैं। ऐसी बातों को बताने का कोई भी औचित्य नहीं बनता है। अगर ऐसी बात कोई कहता है तो उसे केवल झूठ ही समझें, क्योंकि बचपन को छोड़कर पास्ट कभी भी अच्छा नहीं लगता और कभी भी अच्छा नहीं होता।
आपका भाग्य साथ नहीं देता। अक्सर लोग इस ट्रिक का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा करते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि लोगों का भरोसा भाग्य पर सबसे ज़्यादा होता है और ऐसा कहने पर वह हल पूछेंगे और बाद में पैसा भी देंगे। यह बात अपने मन में बैठा लीजिए कि भाग्य आपका तब तक साथ नहीं देता जब तक आप स्वयं मेहनत नहीं करते। श्रीमद् भागवत गीता में भी भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि कर्म ही प्रधान है। गृहस्थ जीवन काट रहे आम आदमी को ग्रहों और उसकी स्थिति का ज्ञान नहीं होता है। ऐसे में कई ठग ग्रहों की भारी भरकम बातें करके आपको आपके खराब भविष्य के बारे में डराते हैं और पैसा ऐंठने की कोशिश करते हैं। ज्ञानी ज्योतिष कभी भी आपको ग्रहों के बारे में इतनी बड़ी-बड़ी बातें नहीं बताएंगे और अगर बताएंगे भी तो उनका अर्थ और सार भी समझा देंगे ताकि आप उनकी वैल्यू करें और उनको समझ पाएं, उन पे विश्वास कर सकें। कोई आपका भला नहीं चाहता, टोना टोटका करवाया है, यह भी एक ट्रिक है जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। वर्तमान में कोई भी किसी का भला चाहता हो या न चाहता हो, लेकिन खुद की कसम कसमें उसके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो आपके ऊपर टोना टोटका करवाता घूमे। टोना और टोटके की बातें केवल अज्ञानी लोग ही करते हैं। ज्ञानी और प्रकांड ज्योतिषी कर्म और परिश्रम को जीवन का गहना मानते हैं। अगर कोई भी आपको सारी बातें बताए और बाद में कहे कि वह पूजा करवा लो, मैं कर दूंगा, अकेले में होती है, अगर ये सभी चीज़ें आपसे कही जाती हैं तो समझ लीजिए कि आप काफ़ी देर से पोपट बन रहे हैं। वास्तव में उन्हें कोई ज्ञान नहीं है, वह केवल लोगों को ठग कर अपना पेट पाल रहे हैं। साथ ही अगर आपको इस बात पे कोई यकीन दिलाने की कोशिश करे कि सिर्फ एक ताबीज या फिर एक अंगूठी पहनने से आपके सभी कष्ट दूर हो जाएंगे या आपके पास अपार समृद्धि आ जाएगी, तो खुद ही सोचें कि क्या ये संभव है। वो ज्योतिषी तो ऐसे कई ताबीज लिए बैठा है, अगर उनमें इतना ही चमत्कार है तो वह खुद क्यों नहीं मालामाल हो गया। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि सभी ज्योतिषी ऐसे ही होते हैं। इस देश में, हमारे देश में जहाँ के बहुत बड़े-बड़े प्रकांड विद्वान हुए हैं, यहाँ पे बहुत बड़े-बड़े ज्योतिषी भी अभी भी मौजूद हैं। तो आपको सिर्फ ध्यान ये रखना है कि आप उन ज्योतिषियों के पास जाते हैं जो रियली में और सही आपको कुछ ज्ञान दे पाते हैं, आपके भविष्य के बारे में बता पाते हैं, आपको अवेयर कर पाते हैं, या फिर एक आप ढोंगी के पास जा रहे हैं। ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अगर लाइफ में आपको भी कोई ऐसे ढोंगी बाबा मिले हों और अगर आपको बोले हों कि आपका मैं भाग्य बदल दूंगा, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। कुछ इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।